सीधा सवाल, क्या वक्त आ गया है कि एक तो हम इस मुद्दे पर खुल के बात करें, ओपन बात करें, पूरे देश में बात करें, और इस तरह का प्रावधान अब बनाने का सही टाइम भी है और हमें इस पे आगे बढ़ना चाहिए as a country.
Thank you Vipin ji, बहुत बहुत शुक्रिया मुझको इस चैनल में uh, आमंत्रित करने के लिए। uh, सबसे पहले पीरियड लीव, इसके बारे में uh, सोच हो रही है, uh, इस पे डिस्कशंस चल रहे हैं। ये एक प्रोग्रेसिव चीज है कि मतलब हम अब खुल के we are looking at things from a feminine lens, कि मतलब कि महिलाओं के परिवेश में क्या है उसको हम समझने की कोशिश कर रहे हैं और हम uh, कोशिश ऐसा कर रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा महिलाएं काम पर आएं। ये अच्छी बात है। लेकिन मेरा ये भी मानना है कि अ, अगर अ, मासिक धर्म के दिनों में अगर प्रॉब्लम होती है तो और भी बहुत सारी what shall I say like problems होती हैं, जैसे कि अ, किसी को सडनली हाई ब्लड प्रेशर हो गया, वो अ, दवाइयां खा रहा लेकिन एकाएक हाई ब्लड प्रेशर हो गया, या किसी को सी डिप्रेशन की शिकायत है, एक दिन पैनिक अटैक हो गया और वो अ, उस दिन शायद काम पे नहीं आ सकता या नहीं आ सकती। तो अगर हम बोल रहे हैं पीरियड लीव की हम बात कर रहे हैं, तो मेरा ऐसा विचार है कि हमको एम्प्लॉय की वेलबींग के बारे में बात करना चाहिए और वेलबींग में बहुत कुछ आता है। आ, आपकी फेमिनिन या विमेन रिलेटेड प्रॉब्लम्स ही आएंगी, मैन इन जनरल भी आएगा, एनीबॉडी एम्प्लॉय, हमको एम्प्लॉय की देखभाल करनी ऑर्गेनाइजेशन में सिर्फ एक एक समुदाय जिसपे हम भी जिसको हम बिलोंग करते हैं, लेकिन सिर्फ उनका ही नहीं, हमको सबका देख के चलना है। तो मेरा ऐसा विचार है कि सिर्फ एक चीज पकड़ के से हम मासिक धर्म की लीव दे रहे हैं, उससे बजाय हमको लीव का जो दायरा है इसको थोड़ा विस्तृत रखना चाहिए। लीव जिसको हम यूज कर सकें किसी और भी चीजों के लिए, डिपेंडिंग कि क्या बीमारी है उस हिसाब से। सो, मेरा ऐसा मानना है कि
नहीं, got your point ma'am, got your point. और अभी भी जैसे Odisha का जो हम केस कहें, वहां पे भी इसे ऑप्शनल रखा गया है, वहां ये ये इच्छा पर छोड़ा गया है कि आप इसे लेना चाहते हैं कि नहीं लेना चाहते हैं।
yes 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 yes.
आ, ये शायद इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल डिपेंड भी करता होगा, क्योंकि डॉक्टर साहब।